Hello guys, NEET UG 2024 को लेकर बड़ी खबर। सुप्रीम कोर्ट ने दिया अहम फैसला, दोबारा परीक्षा कब होगी, क्या रीजंस जो है दिए हैं, क्या बहस हुई है कोर्ट में, कोर्ट में क्या कुछ कहा गया है, क्या एनटीए को आदेश दिए गए हैं, क्या नीट यूजी का पेपर दोबारा से कंडक्ट होगा, ये पूरी इन्फॉर्मेशन आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। नीट यूजी 2024 से रिलेटेड की अपडेट जानने के लिए सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि नीट यूजी से रिलेटेड की हर टाइप की इन्फॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिल सके। अब देखिएगा आज सुप्रीम कोर्ट का फाइनल डिसीजन आना था और सुप्रीम कोर्ट में जो है फाइनल सुप्रीम कोर्ट ने कहा है नीट यूजी स्टूडेंट्स के लिए कि जो रिजल्ट एनटीए ने तैयार किया था अब वो रिजल्ट सेंटर वाइज होना चाहिए ताकि ये पता चल सके कि किस सेंटर में कहाँ पर ज़्यादा प्रॉब्लम हुई है। ठीक है, तो सेंटर वाइज रिजल्ट जो है जारी करने को कहा गया और साथ में स्टूडेंट्स की जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है उसको हाइड करने को भी बोला गया है कि उनको नहीं दिखाना है। अब शनिवार तक एनटीए को किसी भी हालत में सेंटर वाइज जो है नतीजे वो जारी कर देने हैं और वापस से सुप्रीम कोर्ट का फाइनल जो आएगा वो हियरिंग होगी, वो मंडे को फिर से हियरिंग होने वाली है। ठीक है, ये सुप्रीम कोर्ट ने कहा है। तो क्या बहस हुई है एक बार देख लेते हैं, क्या कुछ जो है याचिकाओं में कहा गया, क्या कुछ वकील ने बोला, क्या कुछ सुप्रीम कोर्ट का आदेश आया और क्या बहस जो है कोर्ट के अंदर हुई है। तो देखिए, NEET paper leak case, supreme court ने कहा दोबारा परीक्षा तभी होगी, जाने बहस के दौरान और क्या कुछ कहा। नीट पेपर लीक को लेकर चल रही सुनवाई के दौरान सीजेआई चंद्रचूड़ ने कई अहम सवाल पूछे। सुनवाई के दौरान सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा कि 131 छात्र दोबारा परीक्षा चाहते हैं। क्या 131 ही चाहते हैं? नहीं, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स चाहते हैं। तो एक बार देख लेते हैं पूरा मामला है क्या। नीट पेपर लीक मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में सीजेआई की बेंच की सुनवाई कर रही थी। इस सुनवाई के दौरान सीजेआई चंद्रचूड़ की बेंच 40 से ज़्यादा याचिकाओं पर दलीलें सुन रहे हैं। मामले की सुनवाई के दौरान सीजेआई चंद्रचूड़ ने कहा कि अगर एक लाख अठारह हज़ार छात्रों को दाखिला मिलता है तो बाकी 22 लाख छात्रों को दाखिला नहीं मिलता है। ऐसे में इसका मतलब ये तो नहीं कि पूरी परीक्षा को रद्द कर दिया जाए। कोर्ट का ये भी कहना है दोबारा परीक्षा के लिए ठोस आधार जरूरी है कि बड़े स्तर पर परीक्षा में गड़बड़ी हुई। आइए जानते हैं सुनवाई के दौरान क्या कुछ दलीलें जो है पेश की गई है। अब ग्रेस मार्क्स पर बहस क्यों कर रहे हो सीजेआई चंद्रचूड़? हमने सीजेआई ने बोला हमने ग्रेस मार्क्स बरकरार रखे थे लेकिन फिर भी इसे वापस ले लिया गया था, अब इस बार इस पर बहस क्यों कर रहे हो? तो एनटीए ने बोला है देश भर के टॉप 100 छात्रों का एनालिसिस हुआ है, टॉपर्स अलग अलग सेंटर के हैं। इस पर याचिकाकर्ता ने वकील से कहा कि पाइथन सॉफ्टवेयर पेपर लीक की गड़बड़ी नहीं पकड़ सकता क्योंकि आईआईटी ने एनालिसिस के लिए बेसिक नंबर 23 लाख रखा जबकि इसे एक लाख अठारह हज़ार रखना चाहिए था। इतने बड़े आंकड़े में एक गलती नहीं पकड़ी जा सकती है। तो गड़बड़ियों के जो सबूत मिले हैं वो क्या मिले हैं?
गड़बड़ी बड़े सूक्ष्म स्तर पर हुई याचिकाकर्ता के वकील। याचिकाकर्ता के वकील ने कहा, आईआईटी मद्रास की रिपोर्ट कहती है कि तेईस लाख छात्रों के डेटा के एनालिसिस पर शेप का कर्व बन रहा, इसलिए कोई गड़बड़िया लीक नहीं हुआ, लेकिन इतने बड़े डेटा में लीक और गड़बड़ियाँ इतने सूक्ष्म स्तर पर हुई है कि उसे इतने आसानी से नहीं पकड़ा जा सकता है। उन्होंने आगे कहा कि बहादुरगढ़ में एक हरदयाल स्कूल था, आठ छात्र अंदर गए और केनरा बैंक से प्रश्न पत्र लिए गए, यह यहाँ दर्ज नहीं है। यह एक गंभीर बात है। उन्होंने आगे कहा कि एनटीए ने कभी इसका खुलासा नहीं किया कि हरदयाल स्कूल झज्जर में केनरा बैंक से प्रश्न पत्र बिना किसी देरी से वितरित किया गया था। प्रिंसिपल ने वीडियो पर कहा कि पेपर एसबीआई और केनरा से लिया गया था और केनरा बैंक का पेपर वितरित किया गया था, इसका कभी खुलासा नहीं किया गया। पंद्रह सौ तिरसठ छात्रों को ग्रेस अंक कैसे दे दिए गए, फिर दोबारा परीक्षा हुई, अदालत ने ये जांच नहीं की। याचिकाकर्ता के वकील की इस दलील पर सीजेआई ने कहा कि क्या टॉप रैंक वाला छात्र गुंटूर से है? इस पर एसजी सॉलिसिटर जनरल ने जवाब में कहा हाँ। फिर याचिकाकर्ता के वकील ने कहा कि जयपुर के नौ लोग हैं जिन्हें आईआईटी ने अपना रिपोर्ट में शामिल नहीं किया। फिर एसजी ने बताया कि लखनऊ में चार छात्र हैं जो टॉप सौ में है, लेकिन वे सभी अलग अलग संस्थानों से है। याचिकाकर्ता ने वकील के वकील ने जयपुर का जिक्र करते हुए कहा कि नौ छात्र टॉप सौ में थे, जिनमें से दो को ही लिया है। एनटीए की भूमिका आईआईटी जेईई में क्या भूमिका? सीजेआई सीजेआई चंद्रचूड़ ने कहा एनटीए की भूमिका आईआईटी जेईई में क्या भूमिका है? Solicitor general Mehta Tushar Mehta NTA ने जेईई मेंस कराया था। आईआईटी के डायरेक्टर एनटीए एक्स ऑफिशियो सदस्य होते हैं, लेकिन उन्हें किसी दूसरे को इसके लिए नियुक्त किया था। तो इस पर सीजेआई ने कहा आईआईटी मद्रास की रिपोर्ट में क्या कुछ कहा गया है वो बताया जाए। एनटीए पर भरोसा नहीं कर सकते, याचिकाकर्ता के वकील ने सीजेआई से कहा। याचिकाकर्ता के वकील ने कहा आईआईटी मद्रास का एक निदेशक एनटीए की गवर्निंग बॉडी में है, ऐसे में हम एनटीए पर भरोसा नहीं कर सकते हैं। तो इस पर सीजेआई ने कहा आईआईटी मद्रास में काम करने वाला कोई एनटीए का पार्ट है। फिर एसजी ने कहा कि वर्तमान में काम करने वाला कोई नहीं है। एक सौ इकतीस छात्र दोबारा से चाहते हैं परीक्षा। एसजी सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कहा एक सौ इकतीस ऐसे छात्र हैं जो रीटेस्ट चाहते हैं, जबकि दो सौ चौवन ऐसे छात्र भी हैं जो ऐसा नहीं चाहते हैं। जो एक सौ इकतीस छात्र हैं वो एक लाख आठ हज़ार के अंदर नहीं आते, जो दो सौ चौवन छात्र हैं वो एक लाख आठ हज़ार के अंदर आते हैं, लेकिन दोबारा परीक्षा नहीं चाहते हैं। एनटीए ने सभी छात्रों का रिजल्ट घोषित नहीं किया। याचिकाकर्ता के वकील मामले की सुनवाई के दौरान याचिकाकर्ता के वकील ने अपनी दलील में कहा कि एनटीए ने सभी पर अभ्यर्थियों का रिजल्ट घोषित नहीं किया है, जबकि दूसरी परीक्षाओं में ऐसा नहीं किया गया। इस पर सीजेआई चंद्रचूड़ ने कहा कि सरकारी कॉलेजों में कितनी सीटें हैं? याचिकाकर्ता के वकील ने जवाब दिया कि कुल सीटों की संख्या छप्पन हजार है, इसमें कम से कम एक लाख छात्रों का रिजल्ट घोषित किया जाना चाहिए। इस पर सीजेआई चंद्रचूड़ ने कहा कि क्या आपके हिसाब से कुछ लोग एक लाख आठ हज़ार के कैटेगरी में आए हैं? आप पहले फैक्ट्स पर बात करें, एक लाख आठ हज़ार में कितनी याचिकाकर्ता है, ये भी पता चले और इनमें से कितने छात्र अभी तक सुप्रीम कोर्ट पहुँचे हैं, इनकी भी जानकारी होनी चाहिए। तो गाइस जब फाइनल जो है ये सब चीज़ें एनटीए के थ्रू मांगी गई है, साथ में एनटीए को वापस से एक बार नतीजे घोषित करने होंगे। शनिवार तक का टाइम दिया गया है और सोमवार को वापस से इस बेंच पर सुनवाई होने वाली है। ये है आपका फाइनल आज का जो निचोड़ रहा है वो। फिर भी आपको कोई डाउट लगता है तो आप कमेंट कर सकते हैं। आपने वोट नहीं किया कि आप क्या चाहते हैं, वापस एग्जाम ऑल ओवर इंडिया होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, अपनी राय ज़रूर मेंशन कीजिएगा। जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू गाइस.